अव्याज वेलकम बैक आएक टेगर में अपका स्वागत है मैं दॉक्टर दीपक ठाकुर्थ आज हम बात करने वाले हैं कि आख में जो हमारा पीलापन होता है उसकी क्या-क्या इलाज है कैसे हम उसको अपनी आखों से दूर करें तो आखों में जो पीलापन होता है पहले हम उसके cause तो होते हैं कि जब हम हमारे आखों में कोई भी infection हो जाता है कोई भी allergy हो जाती है तो जब हम उसका treatment लेते हैं तो बहुत लोग क्या करते हैं उसका treatment अच्छे से उसको treat नहीं कराते और उसको अपने आप बहुत दिनों तक लंबे time तक अपनी आखों में उसको रहने देते हैं जिसकी वज़े से वो क्या करता है हमारी आखों में थोड़ी सी yellow पन उसको अमारी लाली तो आखों से चली जाती है और आखों में पीलापन वो बिमारी अफ़ोड़ी चोड़ी जाती है और बहुत सारे लोगों में जो पीलापन होता है वो किसी बिमारी की वज़े से होता है जैसे कुछ लोग होते हैं, वो बोलें कि मेरी तो आख लाल नहीं होती, मुझे तो अलरजी नहीं होती, तब भी मेरी आखे पीली है, तो उसका जो main cause है, वो ये है कि जब लोगों को जॉन्डेस हो जाता है, हैपटाइटिस भी हो जाता है, कोई भी ऐसी बिमारी हो जाती है, जो हमारी लिवर को effect करती है, जैसे cirrhosis होती है, fatty liver होता है, इन सब बिमारियों में जब हमारा लिवर, लिवर हमारा effect होता है, तो हमारी बॉडी में जो blue rubin बनते हैं, blue rubin जब हमारा लिवर अच्छे से उनको digest नहीं कर पाता है, तो हमारी बॉडी में वो enzyme छोडता है, जिसक पीलापन बहुत लंबे समय से हो, 6 महीने, 1 साल से हो, जिसको हम chronic कहते हैं, पीलापन अगर हम हटाने की बात करें कि क्या home remedies हैं, मैं आपको क्या recommend करूंगा कि कैसे आप अपना आखों का पीलापन खतम करें, पीलापन खतम करने के लिए आपको कुछ चीजों का सेवन ज़्यादा करना पड़ेगा, खाने में नीबू मिलाके खाएं, नीबू का पानी पिएं, अपने खाने में कैरट आपको ज़्यादा खानी पड़ेंगी, और उसके साथ-साथ हम एक chamomile, chamomile की tea आती है, chamomile एक flower होता है, जिसकी tea आती है, वो आपको बहुत फायदा देती ह वह उसकी टी ले और उसको पिए रेगुलर बेसिस पर जिससे क्या होगा आपके इन सब चीजों से आपके लिवर का जो फंक्सन होगा लिवर की फंक्सनिंग अच्छी होगी लिवर आपका अच्छे से काम करने लगेगा तो आपके ब्लूरुबिन अच्छे से डाइजेस्ट होंगे और आपकी आँखों का पीलापन धीरे धीरे कुछ विल्कुल एक दम हद तक ठीक हो जाएगा पर उसके लिए आपको गाजर और इनका सेवन थोड़ा लंबे टाइम के लिए गरना पड़ेगा ऐसा नहीं है कि एक दो दिन आपने खाया और आपका ठीक हो गया यह सब चीज आप करिए आपका 100% आपको की लाली में आपको अराम मिलेगा बाकी और मेरी more related वीडियो देखने के लिए आँखों के बारे में और अच्छी जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फर वाचिंग माई वीडियो